जय श्री राम।
Pan India film Hanuman ने पहले दिन बॉक्स ऑफिस पर शानदार कलेक्शन करके सबको चौंका दिया। वहीं दूसरी तरफ सुपरस्टार Mahesh Babu की फिल्म Guntur Kaaram को भी इस साल की सबसे बड़ी ओपनिंग मिल चुकी है। लेकिन दोस्तों धनुष की फिल्म Captain Miller का भी जो फर्स्ट डे कलेक्शन है वो पूरी तरह से लाजवाब है। वहीं Prabhas की फिल्म Salaar ने भी अब तक दुनिया भर में कर ली है ताबड़तोड़ कमाई। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Salaar, हनुमान, Captain Miller और Guntur Kaaram के world wide box office collection के बारे में और आपको बताएंगे इन सभी फिल्मों ने दुनिया भर से कितने करोड़ की कमाई की। तो चलिए शुरुआत करते हैं, देखते रहिएगा पूरा वीडियो, साथ ही साथ कमेंट करके बताइएगा कि इन सभी फिल्मों में आपके पसंद की फिल्म कौन सी है। सबसे पहले अगर बात करें तमिल फिल्म Captain Miller के बारे में, जिस फिल्म में हमें देखने को मिल रहे हैं धनुष, डॉक्टर शिवा राजकुमार और उनके साथ नजर आ रहे हैं संदीप किशन। बताना चाहूंगा दोस्तों, कहने को यह एक तमिल फिल्म है, लेकिन इस फिल्म को तमिल के अलावा हिंदी और कन्नड़ा में भी डब करके रिलीज किया और फिल्म ने रिलीज होते ही पहले दिन बॉक्स ऑफिस पर शानदार कमाई की है। जी हाँ दोस्तों, फिल्म हिंदी मार्केट में तो ज्यादा स्क्रीन्स नहीं ले पाई और ना ही फिल्म का हिंदी में ढंग से प्रमोशन हुआ था, जिसके चलते फिल्म के कलेक्शन हिंदी में कम रहे, लेकिन फिल्म ने साउथ लैंग्वेजेस से पहले दिन शानदार कमाई की है। अगर बात करें यहां पर Captain Miller के फर्स्ट डे कलेक्शन के बारे में, उससे पहले दोस्तों जान लेते हैं फिल्म का बजट और रिकवरी। तो Captain Miller फिल्म का टोटल बजट है पचास करोड़ रुपए, लेकिन दोस्तों आपको बता दें कि फिल्म ने रिलीज होने से पहले अपने बजट से ज्यादा रिकवरी कर ली थी। जी हां दोस्तों, इस फिल्म के जो डिजिटल राइट्स है वो तीस करोड़ में बिके थे, वही फिल्म के सैटेलाइट राइट्स पच्चीस करोड़ में बिके हैं और फिल्म के म्यूजिक राइट बिक चुके थे तीन करोड़ में। यानी कि दोस्तों Captain Miller फिल्म ने रिलीज होने से पहले अपने डिजिटल, सैटेलाइट और म्यूजिक राइट बेचकर अट्ठावन करोड़ अट्ठावन करोड़ की रिकवरी कर ली थी। अब अगर बात करें इस फिल्म के फर्स्ट डे कलेक्शन के बारे में, तो दोस्तों आपको बता दें कि Captain Miller फिल्म के जो फर्स्ट डे के कलेक्शन है वो मैक्सिमम तमिल लैंग्वेज और कन्नड़ा से आ रहे हैं, क्योंकि फिल्म को हिंदी में तो उतना अच्छा रिस्पॉन्स नहीं मिला और तमिल वर्जन में भी इस फिल्म के सामने एक और बड़ी तमिल मूवी रिलीज हुई है, उसके बावजूद भी फिल्म पहले दिन तमिलनाडु स्टेट में शानदार ऑक्यूपेंसी लेने में कामयाब रही। जी हाँ दोस्तों, जो रिपोर्ट अभी तक आई है उसके मुताबिक धनुष की Captain Miller अपने पहले दिन इंडिया नेट कलेक्शन कर रही है लगभग तेरह करोड़ का, वही इंडिया ग्रोस कलेक्शन हो रहा है पंद्रह करोड़ पचास लाख रुपए। बात की जाए ओवरसीज कलेक्शन यानी कि विदेशी कमाई की, तो Captain Miller फिल्म अपने पहले दिन ओवरसीज मार्केट से कमाई कर रही है सात करोड़ की। और इसी के साथ दोस्तों Captain Miller का जो फर्स्ट डे का world wide box office collection है वो हो रहा है बाईस करोड़ पचास लाख रुपए। जी हाँ दोस्तों, फिल्म पहले दिन दुनिया भर में बाईस करोड़ पचास लाख रुपए की कमाई कर रही है, जो कि इस फिल्म के बजट के हिसाब से बम्पर ओपनिंग है। अब देखते हैं कि यह फिल्म लोगों को कितनी पसंद आती है और फिल्म का life time box office collection कितना होता है। दोस्तों बात करें इस हफ्ते रिलीज हुई बॉलीवुड की फिल्म मेरी क्रिसमस के बारे में, तो दोस्तों मेरी क्रिसमस जिसे हिंदी और तमिल दो भाषाओं में रिलीज किया है और फिल्म के डायरेक्टर है श्री राम राघवन और इस फिल्म में हमें देखने को मिल रहे हैं विजय सेतुपति और कैटरीना के। बताना चाहूंगा दोस्तों फिल्म के जो रिव्यूज है वो तो मिक्स निकल कर आए हैं, लेकिन फिल्म ने जो बॉक्स ऑफिस पर ओपनिंग ली वो पूरी तरह से निराश करने वाली है। जी हां दोस्तों, लगभग साठ करोड़ के भारी भरकम के बजट में बनी फिल्म मेरी क्रिसमस, जिस फिल्म को हिंदी में काफी स्क्रीन से मिली थी, लेकिन मैक्सिमम जगह पर इस फिल्म के जो शोज है वो पूरी तरह से कैंसिल रहे और इस फिल्म से ज्यादा पब्लिक तो हनुमान फिल्म को हिंदी में देखने जा रही है, जिसके चलते ही दोस्तों यहां पर मेरी क्रिसमस फिल्म ने पहले दिन जो बॉक्स ऑफिस पर ओपनिंग ली वो पूरी तरह से निराश करने वाली है। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि मेरी क्रिसमस फिल्म ने अपने पहले दिन हिंदी से कलेक्शन सिर्फ दो करोड़ की रेंज में किया, वही तमिल वर्जन से लगभग एक करोड़ रुपए। यानी कि दोस्तों फिल्म का जो फर्स्ट डे इंडिया कलेक्शन है वो रहा सिर्फ तीन करोड़ रुपए का। फिल्म का बजट जहां साठ करोड़ रुपए, लेकिन फिल्म का कलेक्शन पहले दिन सिर्फ तीन करोड़ रुपए। बताना चाहूंगा दोस्तों फिल्म ओवरसीज मार्केट यानी कि विदेशों में कुछ ही स्क्रीन पर रिलीज हुई है, इसकी वजह से फिल्म के ओवरसीज कलेक्शन की अपडेट अभी दे पाना थोड़ा मुश्किल है। लेकिन दोस्तों अब अगर बात करें सुपरस्टार Mahesh Babu की फिल्म Guntur Kaaram के बारे में, त्रिविक्रम श्रीनिवास के डायरेक्शन में बनी एक्शन ड्रामा फिल्म Guntur Kaaram, जिस फिल्म में Mahesh Babu के साथ में श्रीलीला हमें देखने को मिल रही है। बताना चाहूंगा दोस्तों यहां पर Guntur Kaaram फिल्म ने दो हज़ार चौबीस की सबसे बड़ी ओपनिंग ले ली है और बॉलीवुड की और साउथ की सभी फिल्मों को पीछे छोड़ दिया है। जी हां दोस्तों, फिल्म सिर्फ सिंगल लैंग्वेज यानी तेलुगु में रिलीज हुई, लेकिन एक ही भाषा में फिल्म के जो पहले दिन के कलेक्शन है वो पूरी तरह से कमाल के हैं। सबसे पहले तो आपको यह बता दें कि Guntur Kaaram फिल्म का जो बजट है वो है एक सौ पचास करोड़ यानी कि डेढ़ सौ करोड़ रुपए का। अब बात करें फिल्म के फर्स्ट डे कलेक्शन की, तो दोस्तों आपको बता दें कि फिल्म को मॉर्निंग वाले शोज में तो जबरदस्त ऑक्यूपेंसी मिली थी, लेकिन इस फिल्म के जो पब्लिक रिव्यूज निकल के आए वो मिक्स रहे, यानी कि किन किन लोगों को यह फिल्म बढ़िया लगी, किसी किसी को फिल्म ठीक ठाक लगी। Mahesh Babu के फैंस को तो फिल्म खूब पसंद आ रही है, लेकिन जो नॉर्मल ऑडियंस है उन्हें फिल्म से जितनी उम्मीदें थी उतनी अच्छी ये फिल्म बनकर तैयार नहीं हुई, जिसके चलते ही Guntur Kaaram फिल्म के जो शोज है वो मॉर्निंग में हाउसफुल गए, लेकिन आफ्टरनून, इवनिंग और नाइट शोज में जो ग्रोथ आना थी वो नहीं देखने को मिली, जिसके चलते यहां पर Guntur Kaaram की जो स्क्रीन है वो थोड़ी थोड़ी करके अब हनुमान फिल्म के पास जा रही है। तो दोस्तों यहां पर जो रिपोर्ट अभी तक आई है उसके मुताबिक Mahesh Babu की Guntur Kaaram अपने पहले दिन इंडिया नेट कलेक्शन कर रही है पचपन करोड़ का, जिसमें इंडिया ग्रोस कलेक्शन हो रहा है पैंसठ करोड़ रुपए। बताना चाहूंगा दोस्तों फिल्म पहले दिन ओवरसीज मार्केट यानी कि विदेशों से पच्चीस करोड़ की रेंज में कमाई कर रही है। और इसी के साथ दोस्तों Guntur Kaaram का जो first day world wide box office collection है वो हो रहा है नब्बे करोड़ की रेंज में।
जी हाँ दोस्तों, एस्टिमेट आंकड़ों के हिसाब से गुंटूर कारम फिल्म पहले दिन दुनिया भर में नब्बे करोड़ की कमाई कर रही है, जो कि एक तरह से ब्लॉकबस्टर ओपनिंग है। लेकिन आप सब जानते हैं कि साउथ की फिल्में पहले दिन तो जबरदस्त ओपनिंग लेती है, लेकिन दूसरे तीसरे दिन से उन फिल्मों के कलेक्शन धड़ाम से नीचे गिर जाते हैं। तो अब देखते हैं कि Guntur Kaaram film box office पर दूसरे दिन तीसरे दिन कैसा होल्ड बना के रखती है और फिल्म का जो लाइफ टाइम कलेक्शन है वो आखिर कहां तक जाता है। लेकिन दोस्तों अब अगर बात करें इस साल की one of the biggest blockbuster बनने जा रही फिल्म हनुमान के बारे में, आप लोग सोच रहे होंगे कि फिल्म को रिलीज हुए सिर्फ पहला दिन हुआ और मैं इस फिल्म को ब्लॉकबस्टर क्यों कह रहा हूं। तो दोस्तों आपको बता दें कि यहां पर हनुमान फिल्म के जो पब्लिक रिव्यूज है वो पूरी तरह से पॉजिटिव निकल कर आए हैं और फिल्म लोगों को काफी ज्यादा पसंद आ रही है। फिल्म को हिंदी में भी जो रिस्पॉन्स मिला है वो पूरी तरह से कमाल का है। अगर आप मेरे वीडियोस डेली देखते हो तो आप सबको पता होगा कि दो दिन पहले ही मैंने कहा था कि यहां पर हनुमान फिल्म को Mahesh Babu की गुंटूर कारम के सामने तेलुगु स्टेट में काफी कम स्क्रीन और कम शोज मिले थे। लेकिन दोस्तों आज जैसे ही हनुमान के रिव्यूज और गुंटूर कारम के रिव्यूज बाहर निकल के आए, उसके बाद यहां पर हनुमान के जो शोज और जो स्क्रीन से वो धड़ाधड़ बढ़ती जा रही है और इतना कंफर्म है कि आने वाले दो दिनों में गुंटूर कारम से ज्यादा स्क्रीन हनुमान फिल्म के पास में तेलुगु वर्जन में होने वाली है। यानी कि दोस्तों ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर पूरी तरह से ताबड़तोड़ कमाई करने को तैयार है। हालांकि बात करें हनुमान फिल्म के फर्स्ट डे कलेक्शन के बारे में तो दोस्तों आपको बता दें कि हनुमान फिल्म का आज तो पहला दिन है, लेकिन कल इस फिल्म के पेड प्रीव्यू शो रखे गए थे, जहां से फिल्म ने लगभग साढ़े चार करोड़ रुपए की कमाई की थी। नजर डालें आज के कलेक्शन के तो दोस्तों आपको बता दें कि हनुमान फिल्म आज यानी कि अपने पहले दिन इंडिया नेट कलेक्शन सभी भाषाओं से दस करोड़ का कर रही है, जिसमें इंडिया ग्रोस कलेक्शन बारह करोड़ का हो रहा है। बताना चाहूंगा दोस्तों फिल्म ने ओवरसीज मार्केट यानी कि विदेशों से अभी तक कमाए हैं सात करोड़ रुपए। और इसी के साथ हनुमान फिल्म का जो first day world wide box office collection है वो हो रहा है उन्नीस करोड़ का। जी हां दोस्तों, फिल्म के पहले दिन की कमाई उन्नीस करोड़ रुपए, वही फिल्म के पेड प्रीमियर शोज की कमाई साढ़े चार करोड़ रुपए, यानी कि फिल्म का जो टोटल वर्ल्ड वाइड कलेक्शन है वो लगभग तेईस करोड़ पचास लाख रुपए का हो रहा है। बताना चाहूंगा दोस्तों फिल्म का जो बजट है वो सिर्फ पचपन करोड़ का है, तो जितना फिल्म का बजट है उतनी कमाई तो ये फिल्म सिर्फ दो दिनों में कर जाएगी, क्योंकि दोस्तों कल इस फिल्म को हिंदी वर्जन में और भी ग्रोथ मिलने वाली है और संडे को तो ये फिल्म सिनेमा घरों को पूरी तरह से हाउसफुल कर देगी। तो इतना तो कंफर्म है कि हनुमान फिल्म का जो लाइफ टाइम कलेक्शन है वो अब किसी भी हालत में सौ करोड़ रुपए से कहीं ज्यादा रहेगा और सब कुछ सही रहा तो ये फिल्म सौ करोड़ रुपए से ज्यादा का कलेक्शन हिंदी से करेगी। वही सभी भाषाओं का फिल्म का वर्ल्ड वाइड कलेक्शन दो सौ, ढाई सौ या तीन सौ करोड़ का भी हो सकता है। यानी कि दोस्तों हनुमान फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक बहुत बड़ी ब्लॉकबस्टर बनने को तैयार है। वही दोस्तों अब अगर बात करें पैन इंडिया सुपरस्टार Prabhas की फिल्म Salaar के कलेक्शन के बारे में, जिस फिल्म को सिनेमाघरों में कल तीन हफ्ते कंप्लीट हो चुके थे और आज से फिल्म का चौथा हफ्ता शुरू हो चुका है। बताना चाहूंगा दोस्तों फिल्म ने तीन हफ्तों तक तो अच्छी खासी कमाई की, लेकिन चौथे हफ्ते में एंट्री लेते ही फिल्म की जो स्क्रीन है वो पूरी तरह से कम कर दी गई है, क्योंकि दोस्तों इस हफ्ते हमारे बॉलीवुड की भी कुछ नई फिल्में रिलीज हुई, साथ ही साथ तमिल तेलुगु की तो ढेर सारी फिल्में इस हफ्ते रिलीज हो चुकी है, जिसके चलते तेलुगु स्टेट में जो Salaar की स्क्रीन से वो पूरी तरह से खत्म कर दी गई है। लेकिन दोस्तों यहां पर Salaar फिल्म कम स्क्रीन पर भी करती जा रही है ताबड़तोड़ कमाई। अगर बात करें Salaar के अब तक के टोटल कलेक्शन के बारे में तो इस फिल्म ने अपने पहले हफ्ते में इंडिया से नेट कलेक्शन तीन सौ अठहत्तर करोड़ पैंसठ लाख रुपए का किया था। दूसरे हफ्ते में अड़सठ करोड़ बीस लाख रुपए किया था। वहीं तीसरे हफ्ते में फिल्म ने इंडिया से नेट कलेक्शन सत्ताईस करोड़ पंचानवे लाख रुपए का कर चुकी थी। वही बात करें इस फिल्म के आज यानी कि बाईसवें दिन के कलेक्शन के बारे में तो दोस्तों Salaar फिल्म अपने बाईसवें दिन ऑल इंडिया नेट कलेक्शन सिर्फ एक करोड़ पचास लाख रुपए का कर रही है। और इसी के साथ दोस्तों Salaar फिल्म का अब तक का total all India net collection चार सौ छिहत्तर करोड़ तीस लाख रुपए का हो चुका है। वही इंडिया ग्रोस कलेक्शन पांच सौ सड़सठ करोड़ रुपए। बता दें दोस्तों फिल्म ने ओवरसीज मार्केट में डेढ़ सौ करोड़ की टोटल कमाई की है। और इसी के साथ Salaar का जो world wide box office collection है वो हो चुका है सात सौ सत्रह करोड़ का। जी हां दोस्तों, ये फिल्म हिंदी, तमिल, तेलुगु, मलयालम, कन्नड़ा पांचों भाषाओं में दुनिया भर से सात सौ सत्रह करोड़ की शानदार कमाई कर चुकी है और फिल्म को बॉक्स ऑफिस पर सुपर डुपर हिट का टैग मिल चुका है। हालांकि दोस्तों अगर आपने ये सभी फिल्में देखी तो इसमें से आपको बेस्ट फिल्म कौन सी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं और आपके अपने इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, जब तक के लिए ख्याल रखें अपना और अपने माता पिता का। जय हिंद, वंदे मातरम।